हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपका अपना चैनल Exam Format पर। दोस्तों, जैसा कि हम लोग JHARKHAND_POLICE या JSSC constable जिसको बोल सकते हैं, उससे संबंधित क्लास स्टार्ट किए हैं। आज जिसमें हम लोग हिंदी भाषा के अंतर्गत जो इम्पोर्टेंट जो बुक है आपका क्षितिज, उसमें से जो चैप्टर दिया हुआ है उसको हम लोग अध्ययन कर रहे हैं। पिछला क्लास आप लोग का दिया गया था नेताजी का चश्मा, जिसका विस्तृत विश्लेषण किया गया, साथ ही उससे संबंधित एमसीक्यू दिया गया था। ठीक है, आज हम लोग देखेंगे रामवृक्ष बेनीपुरी का जो लिखा हुआ बालगोबिन भगत, उसके ऊपर जो लिखे हैं उसका आज हम लोग अध्ययन करेंगे और विशेषकर उसका सम, उससे संबंधित हम लोग एमसीक्यू लगाएंगे। ठीक है, एक एक पॉइंट बना हुआ प्रश्न है, एक एक पॉइंट बनाया हुआ प्रश्न है। ठीक है, जो कि आपके एग्जाम में हूबहू पूछा जाएगा, इसलिए एक भी प्रश्न आप लोग मिस ना करेंगे, लास्ट तक आप लोग बने रहेंगे। स्टार्ट करते हैं हम लोग आज रामवृक्ष बेनीपुरी के लिखा हुआ बालगोबिन भगत। उससे पहले हम लोग थोड़ा सा कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है उसको देख लेते हैं बालगोबिन भगत से संबंधित, उसके बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे है, रामवृक्ष बेनीपुरी का जन्म कब हुआ था? तो अठारह सौ निन्यानवे में। रामवृक्ष बेनीपुरी का जन्म किस ग्राम में हुआ? तो बेनीपुर में। ये क्या है रामवृक्ष बेनीपुरी? ये राइटर का नाम है। ठीक है, एक्चुअली हमको क्या पढ़ना है? तो बालगोबिन भगत पढ़ना है। बालगोबिन भगत, तो उससे संबंधित हम लोग एमसीक्यू देखेंगे, लेकिन आपका एग्जाम में जो राइटर जो लिखते हैं ना उसके बारे में पूछा जाता है। तो हम लोग थोड़ा सा रामवृक्ष बेनीपुरी के बारे में थोड़ा सा एक शॉर्ट नोट्स टाइप से हम लोग देख लेते हैं, उसके बाद उससे संबंधित एमसीक्यू देखेंगे तो और भी क्लियर हो जाएगा। चलिए, बेनीपुर ग्राम किस जिले में स्थित है जहां उनका जन्म हुआ था? तो ये मुजफ्फरपुर में है। रामवृक्ष बेनीपुरी ने किस कक्षा तक शिक्षा ग्राम ग्रहण की? तो दसवीं तक। ठीक है, यहाँ पर उनका नाम जो बेनीपुरी है ना, उसका जो गांव था बेनीपुर, उससे स-, उससे बना है। ठीक है, तो रामवृक्ष बेनीपुरी ने किस कक्षा तक शिक्षा ग्रहण की थी? दसवीं तक ही पढ़े थे। आगे देखते हैं, रामवृक्ष बेनीपुरी किस वर्ष सक्रिय रूप से राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन से जुड़े? तो उन्नीस सौ बीस से वो आज़ादी के आंदोलन में जुड़ चुके थे। किस वर्ष की अवस्था में बेनीपुरी जी की रचनाएं पत्र पत्रिकाओं में छपने लगी थी? तो पंद्रह वर्ष, पंद्रह वर्ष से ही उनका स्टार्ट हो गया था। बेनीपुरी जी ने किस विद्या में साहित्यिक रचनाएं की? तो गद्य विद्या में। एक्चुअली एक गद्य विद्या यानी कि कहानी, उपन्यास ये सब लिखते थे। ठीक है, कविता गीत ये सब नहीं लिखते थे। कविता गीत रहता तो ये सब पद विद्या होता है। ठीक है, गद्य विद्या नहीं कहानी वहानी सब है। तो बेनीपुरी किस विधा में यानी कि गद्य कहानी टाइप में लिखते थे। आगे देखते हैं, बेनीपुरी जी का संपूर्ण साहित्य किस नाम से प्रकाशित हुआ है? उनका जो संपूर्ण साहित्य जो एक लिखे हैं उन, उन, वो किस नाम से प्रकाशित हुआ था? तो बेनीपुरी रचनावली। उसमें टोटल जितना रचना है ना सारा संकलित है। आगे देखते हैं, बेनीपुरी रचनावली कुल कितने खंडों में प्रकाशित हुई है? कितना खंड यानी कि पार्ट बाय पार्ट ये प्रकाशित हुआ था, तो आठ। ठीक है, आठ खंड है। पतित, पतितों के देश में बेनीपुरी जी की कैसी कृति है? तो ये उपन्यास है। ठीक है, पतितों के देश में ये नाम है बुक का, रचना का, तो यह क्या है? उपन्यास है। प्रश्न पूछ देता है कि इनमें से दिया हुआ में से कौन एक उपन्यास है, तीन को कहानी दे देगा और एक उपन्यास का नाम दे देगा। एग्जाम्पल पतितों के देश में दे देगा और पूछ देगा कौन उपन्यास है, या पतितों के देश में किसका रचना है, या पतितों के देश में क्या रचना है, ठीक, ऐसा पूछता है प्रश्न। अभी हम लोग एमसीक्यू देखेंगे उससे संबंधित, बिल्कुल आपका पानी की तरह हो जाएगा। चीता के फूल बेनीपुरी जी की कैसी कृति है? तो क्या है? ये कहानी है, चीता के फूल कहानी है, ठीक है। आगे देखते हैं, अम्बपाली बेनीपुरी जी की किस प्रकार की रचना है? तो अम्बपाली ये रचना नाटक है, ठीक है, नाटक है। माटी की मूर्तें किस विद्या की रचना है? तो ये रेखा चित्र है। पैरों में पंख बांधकर बेनीपुरी जी की कैसी कृति है? तो यात्रा वृत्तांत है। पूछ देगा पैरों में पंख बांधकर किसका रचना है, पहला प्रश्न ऐसा पूछेगा। दूसरा प्रश्न पूछ देगा कि यह क्या है? तो यात्रा वृत्तांत है। पैरों में पंख, पंख बांधकर किसकी कृति है? ये बेनीपुरी जी की है। आगे देखते हैं जंजीर और दीवारें बेनीपुरी जी की कैसी रचना? ये बहुत ज़बरदस्त रचना है, बहुत प्रसिद्ध उनका जो संस्मरण एक याद में लिखा हुआ कहानी है, ठीक है, संस्मरण है ये। रामवृक्ष बेनीपुरी को किस उपनाम से जाना जाता है? इनका उपनाम, उपनाम क्या होता है? जैसे आपको शिबू सोरेन को दिसोम गुरु बोला जाता है, ठीक है, उपनाम, ये सब उप, उपनाम है। इसको कलम का जादूगर भी कहा जाता था, ठीक है, कलम का जादूगर। जैसे बिरसा मुंडा का बोला जाता है ना, ये भगवान या फिर और बोला जाता है कुछ कुछ जो नाम उनके वही सब उपनाम होता है, ठीक है। रामवृक्ष बेनीपुरी का देहांत कब हुआ, उनकी मृत्यु कब हुई थी? तो उन्नीस सौ अड़सठ में। बालगोबिन भगत का कद कैसा था? तो मंझोला। ये किनके बारे में बात हो रहा है? बालगोबिन भगत, जिनके बारे हम लोग को कहानी पढ़ना है, ठीक है। रामवृक्ष ये राइटर है और बालगोबिन इसके ऊपर कहानी डिपेंड है, ठीक है। तो बालगोबिन भगत का कद कैसा था? तो मंझोला। अभी एमसीक्यू में सारा चीज़ मिलेगा आप लोग को। बालगोबिन भगत का रंग कैसा था? तो गोरा, गोरा रंग था। बालगोबिन भगत की उम्र कितनी थी? साठ से ऊपर। बालगोबिन भगत कैसा वस्त्र धारण करते थे? एक लंगोटी और एक कनफटी टोपी, ठीक है, लंगोटी जो बांधा जाता है ना, और कनपटी टोपी। बालगोबिन भगत जाड़े के दिन हम क्या ओढ़ते थे? तो काली कमली, काली कमली ओढ़ते थे, ठीक है। कमली क्या होता है? कंबल को कमली बोला जाता है, ठीक है, तो काला कम, कंबल। बालगोबिन भगत मस्तक पर क्या लगाते थे? यानी कि माथे पे तो रामानंदी चंदन। बालगोबिन भगत गले में क्या पहनते थे? तो तुलसी के जड़ों की माला, तुलसी के जड़ का माला पहनते थे। बालगोबिन भगत किसे साहब मानते थे? तो कबीर को, यानी कि कबीर जो है ना, आप जानते हैं ना, जो कबीर पुराने जमाने के कबीर का दोहा जो होता है कबीर, वही कबीर के बारे में बात हो रही है, तो उसको ये बहुत फॉलो करते थे बालगोबिन, अपना ज़िंदगी में उतार लिए थे कबीर को, ठीक है। कबीर, तुलसीदास, कबीर, ये सब हैं, हुए हुए थे ना महान महान विद्वान, तो वही कबीर में से है। कबीर तो एक ये भी अपना एक पंथ भी चलाया था कबीर, तो वही कबीर को ही अपना जीवन उतार लिए थे। उनका गीत दोहा बहुत ही पढ़ते थे और बालगोबिन भगत खुद को कबीर, सॉरी कबीर को साहब मानते थे।
बालगोबिन भगत की प्रभातियाँ किस महीने में शुरू होती थी? प्रभातियाँ यानी सुबह सुबह भजन कीर्तन कार्तिक माह में स्टार्ट हो जाता था। बालगोबिन भगत के गांव से नदी कितना दूर था? तो दो, दो मील दूर था। जो नदी होती थी वो दो मील दूर थी। आगे देखिए, बालगोबिन भगत हर वर्ष कहाँ स्नान को जाते थे? हर साल जाते थे वो गंगा को, ठीक है। कहा जाता था कि बालगोबिन भगत को देखने पे माथे पे टीका, लंगोट, कबीर के मुंह पे दोहे, गंगा स्नान, ये सब देख के लगता था कुछ साधु है, लेकिन नहीं, वो साधु नहीं थे, घर गृहस्थ वाले वो आदमी थे। मतलब कि उनका एक परिवार था, लेकिन फिर भी वो ऐसे रहते थे जैसे आदमी देख के सोचे कि साधु है। बालगोबिन भगत का बेटा कैसा था? सुस्त और बोदा। बोदा यानी कि बोका, कमजोर, सुस्त और कमजोर था। बालगोबिन भगत के बेटे की चिता को आग किसने दी? पतोहू ने। उनका बेटा जो था ना सुस्त और बोदा, वो कहानी में मर जाता है, ठीक है। मतलब उसके बारे में बताए हैं कि कैसे कैसे उसका एक जीवन सार को लिखे हैं बालगोबिन भगत का। तो उसमें उसका बेटा जो था सुस्त और बोदा, जिसको ये बहुत प्यार करते थे, ठीक है। तो उसमें जब मर जाते थे, मर जाता उसका बेटा, तो उसको पुतोह को ही वो बोलते थे, पुतोह यानी बहू को ही उसको आग दी थी। आषाढ़ की बारिश में औरतें क्या लेकर खेतों के मेड़ पर बैठी थी? कलेवा। कलेवा यानी कि लंच का खाना, ठीक है। आषाढ़ के बारिश यानी कि रोपा रोपने का टाइम जो वर्णन है कहानी में, उस टाइम वहाँ पे बात होता है। तो आषाढ़ यानी कि रोपा रोपने का टाइम, बरखा बारिश का मौसम को आषाढ़ बोला जाता है, उस टाइम आषाढ़ स्टार्ट होती है, ठीक है। जेठ के बाद आषाढ़ आता है। जेठ भरी भरी की दोपहरी गर्मी की रहती है और आषाढ़ से वर्षा स्टार्ट होता है। तो इसमें कहानी में क्या बताया गया है कि जब आषाढ़ आता है तो खेतों में पूरा सब खेत में काम करता है, धान रोपनी चलते रहता है और औरत लोग मेड़ यानी कि जो इसको आर बोला जाता है, आयर या आर या मेड़, वहाँ पे लेडीज लोग कलवा यानी कि लंच खाना लेके बैठल रहती है। पतहू का स्वभाव कैसा था? पतहू यानी कि बहू का सुभग व सुशील अच्छी थी। बालगोबिन भगत का संगीत साधना का चरम उत्कर्ष कब देखा गया है? यानी कि जबरदस्त तरीके से वो अपना जितना भी उसका टैलेंट था संगीत साधना का, वो उसको कब वो निखार के दिखा रहे थे? जिस दिन उनका बेटा मरा था। एक्चुअली बेटा मरा था, गम का माहौल था, लेकिन एक्चुअली ये वो वैसा बात नहीं था। ये खुद जबरदस्त तरीके से भजन कीर्तन कर रहे थे खुशी से और बोल रहे थे कि ये गम का नहीं है, काहे कि एक आत्मा का मिलन दूसरा आत्मा से हो रहा है, ये मृत्यु कोई दुख का वक्त नहीं है, ऐसा इनका मानना था बालगोबिन का। काहे कि ये कबीर पंथी थे, कबीर को बहुत मानने वाले थे। चलिए इतना हम लोग देख लिए मोटा मोटी। अब इससे संबंधित हम लोग एमसीक्यू देखते हैं जो कि आपका एग्जाम में हूबहू मिलेगा, ठीक है। रामवृक्ष बेनीपुरी का जन्म किस ग्राम में हुआ था? यहाँ पे बोले ही इनका बेनीपुरी नाम ही आया है तो बेनीपुर में हुआ था, ठीक है। आगे देखते हैं, आप लोग एमसीक्यू लगाते चलेंगे, लास्ट में जरूर कमेंट करेंगे दोस्त, तब हमको मजा आएगा और पूरा क्लास करा आप लोगों को कंप्लीट कराएंगे। बिल्कुल सिलेबस कंप्लीट होगी आपका, ये भी पेपर टू भी है पेपर थ्री भी, इसीलिए बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। लेकिन कमेंट करिए और जो वीडियो को नहीं लाइक किए हैं सब लाइक करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलेगी दोस्त। रामवृक्ष बेनीपुरी ने किस कक्षा तक शिक्षा ग्रहण की, कहाँ तक पढ़े थे? अभी देखें हम लोग दसवीं तक पढ़े थे।
रामवृक्ष बेनीपुरी किस वर्ष सक्रिय रूप से राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन से जुड़े थे? कब जुड़े थे? हम लोग देखें कि ये वो ये 1920 से जुड़ गए थे, ठीक है, 1920 से जुड़े थे। आगे देखते हैं, कितने वर्ष की अवस्था में बेनीपुरी जी की रचनाएं पत्र पत्रिका में छपने लगी थी? कितना? ए दस वर्ष, बी बारह वर्ष, सी पंद्रह वर्ष, डी सत्रह वर्ष। कितना साल? बिल्कुल ऑप्शन सी हो जाएगा पंद्रह वर्ष से। बेनीपुरी जी ने किस विद्या में साहित्यिक रचनाएं की? किस विद्या में? गद्य में, पद्य में, संस्मरण यात्रा वृत्तांत में? तो किसमें? संस्मरण तो लिखबे किए है, यात्रा वृत्तांत सब भी लिखे हैं उनका, लेकिन गद्य परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है, कि इसके अंतर्गत ये सब भी आ जाता है। और पद तो जानते हैं कि ये नहीं लिखे हैं, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए परफेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं, बेनीपुरी जी का संपूर्ण साहित्य किस नाम से प्रकाशित हुआ है? किस नाम से हुआ था संपूर्ण साहित्य? तो छठा का परफेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? तो बेनीपुरी रचनावली, इनमें संपूर्ण साहित्य जो है वो का संकलन था। बेनीपुरी रचनावली कुल कितने खंडों में प्रकाशित हुई है? कितना खंड में? तो हम लोग देखे थे ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब दिए है, आठ, ये आठ सही है। पतितों के देश में बेनीपुरी जी की कैसी कृति है? अभी बात की तो ऐसे प्रश्न पूछेगा कैसा कृति है, तो ये क्या है? एक उपन्यास था। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ, अम्बपाली बेनीपुरी जी की किस प्रकार की रचना है? अम्बपाली, आम्रपाली में सोच लीजिएगा, अम्बपाली है, ठीक है। तो कैसा है? तो अम्बपाली बेनीपुरी जी का किस टाइप से है? तो ये एक नाटक है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा नौ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, माटी की मूर्तें किस विद्या की रचना है? माटी की मूर्तें किस विद्या की रचना है? तो दस क्या हो जाएगा? ये एक रेखा चित्र है, ठीक है, रेखा चित्र किसी के हम जो लाइफ स्टाइल है उसको दर्शाया गया है, समझिए। ग्यारह, पैरों में पंख बांधकर बेनीपुरी जी की कैसी कृति है? कैसी कृति है? तो ग्यारह का क्या हो जाएगा? ये एक यात्रा वृत्तांत है, कहीं पे गए उसका पूरा ए टू जेड वर्णन किया हुआ है, पैरों में पंख बांधकर में। जंजीर और दीवारें बेनीपुरी जी की कैसी रचना है? इसको याद कर लीजिएगा, थोड़ा सा इम्पोर्टेंस आपका क्या है कि राइटर का जितना रचना है ना उसको याद करना जरूरी है। आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, ये सब का एक ट्रिक भी हम बना देंगे, ठीक है। बारह का क्या हो जाएगा आपका? तो बारह का ए हो जाएगा संस्मरण, ठीक है, संस्मरण ये है। क्वेश्चन नंबर तेरह, रामवृक्ष बेनीपुरी को किस उपनाम से जाना जाता है? उपनाम तो कलम का जादूगर, बिल्कुल अभी देखे। आगे देखिए, रामवृक्ष बेनीपुरी की देहांत कब हुआ था? तो ये चौदह क्या हो जाएगा? तो उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था, उन्नीस सौ अड़सठ में उनका देहांत हो गया था। आगे देखते हैं, बालगोबिन भगत का कद कैसा था? कद कैसा था? मंझोला, छोटा, लंबा, बौना, किस टाइप का था? तो मंझोला यानी कि बहुत लंबा भी नहीं था, बहुत छोटा भी नहीं था, यानी कि मंझला साइज का, यानी कि मान लीजिए मोटा मोटी पाँच पॉइंट छः छः इंच, सात इंच, आठ इंच, यही सब था रहा होगा। बालगोबिन भगत का रंग कैसा था? कैसा था? ये गोरा चिट्टा था, गोरा था।
बालगोबिन भगत की उम्र कितनी थी? कितनी उम्र की थी? तो सत्रह साल, सॉरी क्वेश्चन नंबर सत्रह का तो साठ से ऊपर उनका एज था, उसी के ऊपर बात हुआ है। अट्ठारह, बालगोबिन भगत कैसा वस्त्र धारण करते थे? एक धोती और एक लुंगी? बिल्कुल नहीं। एक टोपी और एक लुंगी? बिल्कुल नहीं। एक लंगोटी और एक कनपट्टी टोपी? बिल्कुल ये सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, बालगोबिन भगत जाड़े के दिनों में क्या ओढ़ते थे? लाल कमली? बिल्कुल नहीं। सफ़ेद कमली? बिल्कुल नहीं। काली? बिल्कुल ये सही हो जाएगा, ये काली कमली। हम लोग देख कमली यानी कंबल। बालगोबिन भगत मस्तक पर क्या लगाते थे? रामनंदी चंदन? बिल्कुल यही सही हो जाएगा, ठीक है। तो बीस का ए। इक्कीस, बालगोबिन भगत गले में क्या पहनते थे? रुद्राक्ष की माला? बिल्कुल नहीं। तुलसी के जड़ों की? बिल्कुल, तुलसी का जो जड़ था ना उसका माला पहनते थे, ये सही हो जाएगा। बालगोबिन भगत कैसा जीवन व्यतीत कर रहे थे, किस टाइप का? तो गृहस्थ, सन्यासी, व्यापारी। देखिए बोले थे ना कि देख के आदमी साधु सन्यासी सोचेगा, लेकिन बिल्कुल नहीं, ये नहीं होगा। वो गृहस्थ थे, शादीशुदा थे, उनका बेटा था जी, बहू बहू थी, पुतहू थी, तो गृहस्थ हो गया, ठीक है। गृहस्थ यानी कि घर परिवार वाला गृहस्थ बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर तेईस, बालगोबिन भगत किसे साहब मानते? साहब किसको? बिल्कुल कबीर को। क्वेश्चन नंबर चौबीस, बालगोबिन भगत किनके गीतों को गाते थे था उन, उनके आदेशों पर चलते थे, किनके गीत को गाते थे? तो कबीर को। इसी के ऊपर तो पूरा उनका लाइफ चलता था। कबीर पंथी मठ बालगोबिन भगत के घर से कितनी दूरी पर था? कबीर पंथी मठ तो पच्चीस का क्या हो जाएगा? चार कोस में था कबीर पंथी मठ, ठीक है। कबीर पंथी मठ यानी कि मंदिर समझिए। वहाँ पे इनका लाइफ इस टाइप से था ना कि जब इनका कोई अनाज उपजता था ना तो अनाज को सबसे पहले घर में ले जाके ना मठ में ले जाते थे और वहाँ पे दान करते थे, बोलते थे कबीर पंथी जी, कबीर पंथी में जाके कि आपका पर, ये है, और वहाँ से जो प्रसाद मिलता था उसी को अपना ज़िंदगी चलाते थे। छब्बीस, आषाढ़ के बारिश में औरतें क्या लेकर खेतों के मेड़ पर बैठी थी? तो कलेवा यानी कि लंच का खाना, कलवा, ठीक है, कलवा जिसको बोला जाता है। भादों की अंधेरी रात में बालगोबिन भगत कौन सा गीत गा रहे थे? छोटे छोटे पाँव हमार, यही ठैया झुलनी, हरैले हो रामा, गोदी में पियवा चमक उठे, सखिया चिहुक उठे ना, यही रे रामा दर्द हो गए। ये, ये बुक जो आपका जो रचना है उससे यहाँ उठाया हुआ है, बहुत अच्छा प्रश्न है। तो इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका परफेक्ट आंसर हो जाएगा। ये सब एक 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 लाइन से आपका प्रश्न बनाया हुआ है, ठीक है। बालगोबिन भगत की प्रभातिया किस महीने में शुरू होती थी? प्रभातिया किस महीना में? तो वो कार्तिक आता था, उस टाइम से स्टार्ट हो जाता था। उनतीस, बालगोबिन भगत की प्रभातिया किस महीने तक चलती थी? कौन महीना तक चलता था? कार्तिक से लेकर कौन महीना तक? तो उनतीस क्या हो जाएगा? डी फागुन तक। कब से कब तक? तो कार्तिक, कार्तिक से लेके फागुन तक चलता था, ठीक है। फगु फगुआ कटाने तक फागुन। बालगोबिन भगत के गांव से नदी की दूरी कितनी थी जहां वे स्नान करने जाते थे? तो कितना दूर तक था जहां पे वो स्नान करने जाते थे? तीस क्या हो जाएगा? ऑप्शन एक मील बिल्कुल नहीं, ऑप्शन बी सही है, दो मील की दूरी थी, ठीक है। और एक मील मोटा मोटी सोलह सौ मीटर होता है, यानी कि बत्तीस सौ मीटर, मोटा मोटी तीन किलोमीटर से भी ज़्यादा वो जाते थे। गर्मियों की शाम में बालगोबिन भगत क्या गाते थे? गर्मियों की शाम में बिहाना, संझा, फगुआ, कजली, तो क्या गा, गाया करते थे? संझा गाया करते थे, शाम के टाइम संझा गीत गाते थे। बालगोबिन भगत के कितने बेटे थे? कितना बेटा था? तो बत्तीस का एक ही बेटा था, ठीक है, जो कि थोड़ा सुस्त और बोदा भी था, ठीक है। तो बहुत अच्छा प्रश्न ये है कि लाइन से बनाया हुआ है। बालगोबिन भगत का बेटा कैसा था? तो अभी बोले थे सुस्त और बोदा, पहले ही बोल दिए, ऐसा ही था ये, option C. Next question, Balgovind Bhagat ने किसे अपने बेटे की मृत्यु का उत्सव मनाने को कहा? किसको? जब बेटा मर जाता है तो किसको बोलता है? तो उसका जो पुतहू थी ना, उसका वाइफ, बेटा का वाइफ, उसको बोलती है, बोलते हैं कि खुशी मनाओ, काहे कि एक आत्मा परमात्मा से मिलन करने जा रहा है, ना कि कोई गमी के मौसम मौका है। काहे कि कबीर पंथी थी, कबीर को मानने वाले थे। बालगोबिन भगत के बेटे की चिता का किसने दी? कौन? तो पुतहू दी थी, यानी कि बालगोबिन भगत के बेटे, यहाँ पे पुतहू लिखना या उनका पत्नी से संबंध, तो बेटा का जो बीवी थी ना, यानी वो वो दी थी। बालगोबिन भगत हर वर्ष कहाँ स्नान को, सॉरी स्थान लिख दिया है, स्नान होगा, ठीक है। कहाँ जाते थे? तो गंगा जाते थे, गंगा। बाल गोविंद कबीर को क्या मानते थे? क्या मानते थे? साहब, साहब, ये ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, बाल गोविंद भगत किनके आदर्शों पर चलते थे? किनके आदर्श पे, किनका आदर्श को अपना लाइफ में उतारे थे? बिल्कुल पूरा कहानी बेस्ड है कबीर के ऊपर, कबीर दास के ऊपर, ठीक है। Option thirteen, question thirty nine, Balgovind Bhagat अपनी फसल को पहले कहाँ ले जाते थे? कहाँ ले जाते थे? अभी बताए तो कबीर पंथी मठ में ले जाते थे, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। लेखक बालगोबिन भगत की किस विशेषता पर अत्यधिक मुग्ध था? किस पर? पहनावे पर, भोजन पर, मधुर गान पर, व्यवहार पर। तो किस पे? तो उनका पहनावा बिल्कुल नहीं, भोजन बिल्कुल नहीं, मधुर गान का जो गान था ना, जब गाता था तो लगता था कि कबीर का मतलब कबीर का वाणी जिंदा हो गया, ऐसा गाते थे। फोर्टी वन, बालगोबिन भगत खेत में क्या करते थे? करते हैं, क्या करते हैं? केवल गीत गाता है, खेत की मेड़ पर बैठते हैं, धान के पौधे लगाते हैं या उपदेश देते हैं। तो इकतालीस क्या हो जाएगा? तो धान रोपते रोपते गीत गाते थे। बालगोबिन भगत गीतों में कौन सा भाव व्यक्त होता है? कौन सा भाव? श्रृंगार का भाव, विरह का भाव, ईश्वर भक्ति का भाव या वैराग्य का भाव? तो बयालीस का क्या हो जाएगा? तो ईश्वर भक्ति के भाव, ठीक है, ईश्वर भक्ति के भाव। आगे देखेंगे फोर्टी थ्री, बाल, एक सेकेंड, बाल गोविंद भगत किसे निगरानी और मोहब्बत के ज़्यादा हकदार मानते थे? किसको?
बालकों को बिल्कुल नहीं, नारियों को बिल्कुल नहीं, कमज़ोर व्यक्तियों को बिल्कुल, इसको ऑप्शन सी हो जाएगा। क्या है कि उनका जो बेटा था ना, बोधा और सुस्त था, उसको ज़्यादा प्यार करते थे, इसलिए कि जान रहे हैं वो थोड़ा सुस्त भी है और थोड़ा कमज़ोर भी है, तो इसलिए उस पर ज़्यादा मोहब्बत लुटाते थे। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, बालगोबिन भगत कौन सा वाद्य बजाते थे? सितार, इकतारा, खंजड़ी, ढपली। तो चौवालीस से क्या हो जाएगा? सितार बिल्कुल नहीं, इकतारा भी नहीं, खंजड़ी, ठीक है, खंजड़ी बजाया करते थे। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। पूरब में लोही लगने शब्द से क्या मतलब है? पूरब में लोही, तो लोही का मतलब सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा कि लोही मतलब क्या होता है, ठीक है। तो एक सेकेंड आपको बताते हैं हम। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन आपका है, पूरब में लोही यानी कि पूरब की साइड लालिमा, लाल होना, ठीक है। सुबह के समय सूरज की लालिमा, पूरब में उगने वाला फल लोहे का, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? पैंतालीस से क्या हो जाएगा परफेक्ट आंसर यहाँ पे आप लोग, आप तो पैंतालीस का आपका ए हो जाएगा। सुबह के समय सूरज की लालिमा यानी कि पूरब की तरफ जो लालिमा होता है उसको पूरब में लोही। आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, बालगोबिन भगत की मृत्यु का क्या कारण था? उनका मृत्यु का क्या कारण था? बेटे की मृत्यु की हाँ सॉरी, बालगोबिन जब मर जाता है तो उनका क्या रीजन से मृत्यु होती है? बेटे की मृत्यु की चिंता से, बेटा जब मर जाता है उसकी वजह से, दुर्घटना से, बीमारी से, भूख से, तो क्या हो जाता है? तो बीमारी से उनका मृत्यु होता है, ठीक है, बीमारी से भी मृत्यु हो जाता है। पंजर का अर्थ है, पंजर यहाँ पे वर्ड आया था ना कहानी में, आप लोग पढ़े होंगे तो, कि पंजर सिर्फ रह जाता है और आत्मा उड़ जाती है। तो पंजर मतलब क्या होता है? शरीर कमजोर, नियम, घुटन, क्या तो क्या शरीर को पंजर बोला जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं और लास्ट क्वेश्चन आपका, बालगोबिन की टोपी कैसी थी? सूरदास जैसी, जैन मुनि जैसी, कबीर पंथी जैसी या गांधी की टोपी जैसी? इसका क्या हो जाएगा परफेक्ट आंसर? तो बिल्कुल आप जरूर कमेंट कर बताइएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा। अभी हम पढ़ा चुके थे ये चीज़ को, ठीक है। तो अड़तालीस का आप लोग कमेंट करना ना भूलिएगा। जो दोस्त यहाँ पे चैनल पर नए हैं तो रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बिल्कुल कमेंट करें दोस्त की वीडियो कैसा लगा, ठीक है। डेली आप लोगों को क्लासेस मिलेगी और पूरा कंप्लीट क्लास कराया जाएगा। उसके बाद ज़बरदस्त तरीके से कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न भी जो आप लोग का एक सेट लाया जाएगा, जिससे आपका एग्जाम में जो आने की संभावना है वो पूरी तरह से क्लियर हो सके, ठीक है दोस्त। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।